जल्बीन मश्ली ये कहावत तो आपने सुनेए होगी लेकिन सच में मश्लिया जल्बीन जिन्दा रह सकती है क्या ऐसी कल्पना कभी आपने की थी अब ये कल्पना करने का वक्त आ गया है दोस्तों क्यूंकि आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं मश्लियों की ऐसी आई ये जानते हैं पहली प्रजाति के मश्ली के बारे में जो पानी के बाहर जिन्दा रहने के साथ-साथ जमीम पर आराम से चलती भी है खाइलम से लगने वाले प्रशांत महसागर यानि पैसिपिक ओशन में मर्स की पर नामक प्रजाति की मश्लिया पाई जाती है जो पानी से बाहर सांस तो लेती ही है साथ ही बाहर निकल कर मज़े से कई-कई घंटों तब दलदली जमीम पर रेंग-रेंग कर चल सकती है ये मश्ली जमीम पर केड़े मकडों को अपना भोजन बनाने के लिए गुनती है किचड और दलदल में रहने वाली इस मश्ली की आखे इसके सिर के उपर वाले हिस्से पर होती है और ये आकार में बड़ी प्रतित होती है जू वैग्यानिकों के अनुसार ये एक एमफिबेंस प्राणी है ये सामान्य मश्लियों की प्रकृति के विपरित है इस कारण से इसका शरीर इस तरह से बना है कि ये पानी के अंदर और बाहर संतुलम बनाये रखने में सफल रहती है ये सब संबह होता है इसके शरीर में बने दो स्पंच पाउच की वज़े से जमीम पर आते वक्त ये इन स्पंच पाउच में पानी भर लेती है इसी पानी से ये अपने फेपड़ों को घीला रखती है और जब दोनों थैलियों का पानी खत्म हो जाता है या सूख जाता है तो ये अपने मूँ से oxygen ले लेती है दूसरी प्रजाती वाली मशलियों के बारे में बात करें तो इस मशली प्रजाती को वेग्यानिकों ने 2020 में खोजा है जिसे शोद करता ने ब्लेनिज नाम दिया है एक शोद में पता चला है कि ब्लेनिश प्रजाती की मशलिया पहले कुछ समाई के लिए जमीम पर आती जाती थी लेकिन अब उन में से बहुत सारी मशलिया जमीम पर ही रहने लगी है इस चोद के नतीजे ब्रिटिश एकोलोजी सोसाइटी की जनरल फंक्शनल एकोलोजी में प्रकशित हुए है ब्लेनिश मशली के वन्ष की कई तरह की मशलिया है इन में से कुछ तो अब भी पाणी में ही रहती है जो पानी से कुछ समय के लिए बाहर लहरों के साथ आती है और उनी के साथ वे खुद को गीला भी रखती है लेकिन कुछने पानी पूरी तरह से छोड़ दिया है और धीरे-धीरे ये पानी से बाहर ही रहने लगी है इन मश्लियों की खासियत ये रही है कि इन्होंने बार-बार समुद्र से बाहर आकर जमीम पर समय बिताया है धेरे-धेरे इन्होंने जमीम पर रहने की कला ही सीख लिए इसके लिए उन्होंने बदलते तापमान और ऑक्सिजन स्टर के अनुकूल खुद को ढाल भी लिया है तो दोस्तों इन मश्लियों के बारे में क्या आपको पता था आपका जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएगा वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर करना ना भूले और चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कीजिए मिलते हैं डिवाइक के अगले वीडियो में तब तक के लिए स्वस्त रहिए तो दुरूस रहिए और खुश रहिए थैंक्यू सो मच कर दो कर दो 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 कि और आया